देवा जीले के निर्मावर में गंगा दश्मी पर एक लाग सर्दिक श्रधालू ने जीवन दाइनी मान नर्मदा में आस्ता की दुप की लगाई पंडित जी के अनुसार गंगा दश्मी पर जीवन दायनी मा नर्मदा में इसनान करने से पुर्णे फल की प्राप्ति होती है साथ ही यह भी बताया गया कि इस दिन मा नर्मदा से मिलने मा गंगा आती है और इस दिन मान नर्मदा में इसनान करने से मौक्ष की प्राफ्टी होती है साथी आजिक की दिन जो मान नर्मदा में इसनान करता है उससे गंगा इसनान के फल की प्राफ्टी होती है पाकों से मुत्य होती है बड़ी दूर दूर से शद्धालू का एक दित को विस्रही मान नर्मदा के टट पर पहुँशना कारम हो जाता है शद्धालू दूरा मान नर्मदा में आस्ता की डुपकी लगा कर सुदेश्वर महादेवकार नर्मदा जल से अभिशेक कर सुख सम्रद्धी की कामना की गई वहें गंगा दशिरा महापर्व को देखते हुए फुलिस प्रचाशन की चाख चौबन वेवस्ता देखी गई कहते हैं कि राजा भागीरत की तपश्या का उन्हें पूर्ण फल प्राप्त हुआ था बगवान शियू के जटाओं से भगवती गंगा मा प्रत्वी पर अवत्रित हुई थी और जेश्ट माश की शुकल पक्ष की दश्मी को भगवती गंगा अवत्रित प्रत्वी पर से मुक्ति मिलती है इस दिन विशेश कर इसनान करने से भगवती गंगा और मा नर्मदा में पित्र दे होता रसन्न होते हैं साथ ही भगवती गंगा और मा नर्मदा के जल से भगवानशियों का जलाविशे करने से विशेश फल प्राप्त होता है मिर्ट्यो पिरांत मनुष्य को मोक्च फल की प्राप्ती होती है गंगा दशहरा के दिन भगवती गंगा और मानर्मदा में इसनान करने से एक माननेता यह भी कहते हैं कि गंगा दशहरा को मानर्मदा में साक्षाथ भगवती गंगा मिलने भगवती नर्मदा से आती है कहते हैं गंगा और मानरमदा का मिलन गंगा दशरह के दिन ही होता है भगवती गंगा का तो विशेश पर्व ही है साथ में मानरमदा का भी गंगा दशरह के दिन विशेश पर्व मनाया जाता है आप देख सकते हैं मानरमदा के नाभी तीर्थ में किस तकार से अलसुबै से भक्तों की कतार यहां भगवान शियों के मंदिर में लगी है हजारों की तादाद में शट जालू यहां मानर्मदा के जल में भगवती गंगा का और मानर्मदा का जैकारा लगाते हुए इसनान कर रहे हैं बगवती नर्मदा के जल से मागंगा का ध्यान करते हुए मगवान शीव का जला अभिशेक कर रहे हैं।